नमस्कार, मैं ओम, आप सबको aum TECH UPDate को फिर से स्वागत करता हूं। आज हम एक बहुत बढ़िया टॉपिक लेके आए हैं album design के बारे में। album design के बारे में बहुत सारे action, बहुत सारे सॉफ्टवेयर मैंने बनाया है, मेरे जो यूट्यूब चैनल में है आप देख सकते हो। तो बहुत सारे बहुत एडवांस ऑप्शन में भी बनाया हूँ। तो आज ऐसा एक ऑप्शन लाया हूँ, ऐसा एक action लाया हूँ जो बेस करके photoshop के सभी वर्जन में काम करेगा और आपके काम को बहुत ही आसान कर देगा। तो album design के लिए मार्केट में तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं। जो सॉफ्टवेयर है वो एक तो प्राइस में थोड़ा ज़्यादा होता है, दूसरी बात तो ये होता है कि अगर आप सॉफ्टवेयर लेते हो वो एक ही सिस्टम में काम करेगा, लेकिन मैं जो action आपको प्रोवाइड करता हूँ आप जितने भी चाहें सिस्टम में इसको डाल सकते हो, कोई इसमें बैरिकेड नहीं है। आपके काम को बहुत ही आसान करेगा और बहुत ही आसान तरीके से हर वो वर्सन में ये काम करेगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करके हम अभी स्टार्ट करते हैं कि इसको कैसे हम लोड करेंगे, इसके साथ कैसे काम करेंगे और इसको हम लेंगे कैसे। तो ये जो action है आपको free में मिल सकता है। कैसे मिलेगा ये वीडियो लास्ट तक देखिए, तो आपको ये कैसे मिल सकता है वो आप जान सकोगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले क्या होता है कि आपके पास इस तरह से आपको action का जो रार फाइल है आपको मिल जाएगा, photo filler by Om digital के नाम से। इसको आप राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट here में एक्सट्रैक्ट कीजिए तो आपको ये action मिल जाएगा ऐसे। तो action एक्सट्रैक्ट हो गया है। आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आपको आपका photoshop ओपन करना है। उसके बाद action का पैलेट अगर यहाँ पे है तो ठीक है, अगर ये नहीं है, क्लोज हो गया है या आप इस पैलेट पे action का पैलेट नहीं पा रहे हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना है। विंडो में जाना है, action ऑल्ट एफ नाइन या action का ऑप्शन को यहाँ पे क्लिक करना है, action आ जाएगा। इस पैनल को यहाँ पे प्लेस कर देना है। उसके बाद क्या करना है, आपको ये जो action है यहाँ से ड्रैग करके यहाँ पे छोड़ देना है। बस इतनी ही सी बात है। आप इसको कर दोगे तो ये आपका action लोड हो गया। अभी क्या करना है, यहाँ पे ये जो ड्रॉप एरो है इसमें क्लिक करके इसको बटन मोड में कन्वर्ट कर देना है। तो ये आपका बटन हो गया। तो ये था आपका इंस्टॉलेशन प्रोसेस। तो बहुत अच्छे से आप इंस्टॉलेशन कर सकोगे इसका। तो अभी देखते हैं ये काम कैसे करता है। तो काम के लिए मैं एक टेम्पलेट लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे ओपन कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक टेम्पलेट ले लेता हूँ। तो देखिए मेरे पास एक album का टेम्पलेट आ गया है। अभी ये जो टेम्पलेट है इसमें मैं फ़ोटो फिल करूँगा। तो ओके, तो जैसे कि आप जिस जिस मास्क पे, जो फ्रेम पे आपको फ़ोटो लगाना है फर्स्ट उसी फ्रेम को आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो सिलेक्ट का ऑप्शन को जानने के लिए यहाँ पे शो ट्रांसफॉर्म कॉर्नर पर आप टिक कर लीजिए। तो शो ट्रांसफॉर्म कंट्रोलर यहाँ पे एक्टिव हो जाएगा और यहाँ पे आपको शो करेगा आप किस फ्रेम को सिलेक्ट किए हो।
तो पहले आप इसको टिक करके यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपका जो उंगली है उसको जो फंक्शन की है, जो कीबोर्ड पे फंक्शन की है F one, F two, F three, उस पर एफ टू पे आप हाथ को रखिए। ओके, तो यहाँ पे क्लिक करिए और एफ टू प्रेस कीजिए। एफ टू जैसे ही आप प्रेस करोगे आपके पास एक विंडो ओपन हो गया। उसके बाद आप अपना जो फोटो है, जहाँ पे आपका फोटो है वहाँ पे आप फोटो फोल्डर पर चले जाइए और जो फोटो आपको चाहिए बस उसी फोटो पर क्लिक करके आप प्लेस में क्लिक कर सकते हो। जैसे ही आप प्लेस पे क्लिक करोगे वो फोटो अपने आप यहाँ पे आ जाएगा। जस्ट एंटर प्रेस करोगे तो ये फोटो अपने आप यहाँ पे लग जाएगा। तो आपको बस उस फोटो के फ्रेम के हिसाब से आपको रिसाइज करना है। तो ये आपका एक फ़ोटो लग गया है। दूसरी बार ऐसे ही आपको सिलेक्ट करना है, एफ टू दबाना है और दूसरा फ़ोटो सिलेक्ट करना है, प्लेस करना है और एंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद उसको रिसाइज करना है। ओके, तो ऐसे भी कर सकते हो। मैं दूसरी तरीका भी आपको दिखा देता हूँ। एफ टू पर हाथ रखना है, इसको क्लिक करना है, एफ टू प्रेस करना है, यहाँ पे फ़ोटो लेना है। फ़ोटो पर डबल क्लिक कर दोगे तो भी ये काम करेगा, ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। तो अभी देखिए ये आराम से आपका फ़ोटो यहाँ पे लग जाता है। तो ऐसे अगर आपको एक album design बनाना है, एक पेज बनाना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा तीस से पच्चीस सेकेंड लगेगा। पच्चीस से तीस सेकेंड में एक पेज आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो बहुत ही आसान है। आ, आप अगर इससे काम करोगे ये आपका काम को बहुत ही आसान कर देगा। और आपका जो album है, आप तीस मिनट तीस सेकंड के हिसाब से अगर आप एक album डालोगे तो आपका पंद्रह मिनट बीस मिनट में पच्चीस सीट रेडी हो जाएगा। तो ठीक है, इसी तरह बने रहिए। अगर आपको ये action अच्छा लगा और ये action आपको चाहिए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करके उसका स्क्रीनशॉट मुझे भेजिए, मैं आपको action free में दे दूंगा। दूसरी बात, जो मेरे एग्जिस्टिंग, जो मेरे आ, पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए हैं तो ठीक है, उनके लिए तो मैं बहुत सारे action दे रहा हूँ। तो थोड़ा मुझे हेल्प कीजिए, आपके जो फैमिली में को जो मेंबर हैं उनके साथ भी आप मेरे चैनल को शेयर कीजिए, कुछ सब्सक्राइब मुझे दीजिए और मैं उसका स्क्रीनशॉट दीजिए, मैं आपको action free में दे दूँगा। ओके, तो व्हाट्सअप मुझे कीजिए, मेरा नंबर है तो nine eight six one five nine double three double four, इसी नंबर पर मुझे व्हाट्सअप कीजिए, मैं आपको action दे दूँगा। ओके, धन्यवाद।